पुर्व मंत्री मुकिश के पिता की हत्या का बिहार पुलस ने खुलासा कर एक अपराधी को ग्रफटार कर लिया बिहार के दर्भंगा जिले के घंशामपुर थानाक शेतर के अफजला गाउ में घटित हत्या की घटना की सफल उद्वीदन बिहार पुलस ने कर लिया है एक अभियुक्त काजिम अंसारी उम्र 44 वर्षप पिता ग्रफीक अंसारी ग्राम अफसला सुपॉल बासार थाना घंशामपुर को ग्रफतार कर लिया किया उन्होंने घटित घटना को स्विकार करते हुए पिस्तार से बताया अभियुक्त नेम रतक जीतन सहनी से ब्यास पर डेड़ लाख रुपे 4 प्रतिशत मासिक ब्यास पर लोन गया था इसके ना चुका पाने के कारण गिरवे रखी जमीन ना चुड़ा पाना था जिसे चुकाने में असमर्थ नहीं हो पा रहे थे घटना की रात्री में लगभग देड़ बजे काजिम और उसके साथियों ने खरके पीछे के दर्वाजे से प्रवेश किया दर्वाजे में अंदर का लॉक नहीं है प्रवेश करने के बाद अभियुक्त ने म्रतक को जगा कर डरा धमका कर अपनी जमीन और लोन के कागजात मागे परन्तु म्रतक ने अभियुक्त ने लिया कि अल्मीरा को बंद अवस्ता में पानी में फेक दे ताकि सभी काज़ात गलकर नस्ट हो जाए सभी लोगों ने मिलकर लगडी की अल्मीरा को घर के पीछे इस दित छोटे से तालाब में फेक दिया और वहाँ से फरार हो गए उप्तमामले की पुस्ट्री दर्भंगा के SSP ने की है तो इनका मुतन वह एक दिया तरफ चर्टी कांसार कि लगड़ा पसला के सभी जाने लिए तो इनका मुट्य है जो इनके 2,021 राइस दे जाता और में 2,021 दे तौन 25,000 व्याज दे भी आता इंका प्चास दाला ब्यास दे लिए ता बेटन 1,500,000 प्रें के सब्सक्शदे वोगाए था यह पर बड़ते जा रहे हूँ अर एक पड़ा का दुकान खी क्वां ऐता गया था गया हुग था लोगा था घृण होगें थिग अधिक फीजिल जो पैसाह जादा हुगाए था और उन्का जन्रील का थीजिल पहले जननीन का थीजिल पहले जनदा हुआ था जि अन्य साथुन के साथ नियुकर इनने जो लगनास के पंद्रद और सुर्द नारी नातरी लगबद साथे बस बश्य से गयारा बश्य के पिश्य उन्होंने रेखी किया इस इसी की फूटेज में पाया गया जो जो लगबद बगल का जो गयारम लगा हुआ है इसके बाद लगबद एनरवरी के भी साथी है जो लैटाउ आक पुसी टाएं हुआ है पीचे से धरवाजे कर्कर जो जितन सरजी से वार हिँआ हुआ हुआ है अर नहीं बीद दोगों हुआ है इसके बाद पाया थिना चापउर से अग्यार से उर्टा कर गया गया और इसके बाद जो लाएख और जाने के करह मेह जो उपनता हुआ। इसी वह इसको पेक़ के वहाँ से वड़ा दना।